Hey guys, welcome back to the channel. I'm Aryan Singh, intern at AIIMS New Delhi. इस वीडियो में हम बात करेंगे कैसे आप अपने प्रिपरेशन को प्रॉपर्ली ट्रैक कर सकते हो, सो दैट जब आप रिवाइज कर रहे हो किसी मॉक टेस्ट के लिए या फिर आप जब एक्चुअल रिवीजन शुरू करोगे फरवरी मार्च अप्रैल में, तब आपको टू द पॉइंट मालूम हो कि हाँ ये मेरी प्रायोरिटी लिस्ट है, ये सारी चीज़ें मैंने कर रखी हैं, ये मेरे वीक एरियाज है और मेरे को सारा टाइम इन पे डिवोट करना है। क्योंकि आप अपने जो आपके स्ट्रॉन्ग एरियाज है ना बच्चे, उससे आप सही करके आओगे क्वेश्चन, जो आपके वीक एरियाज है उसी में आपको प्रॉब्लम होने वाली है। ठीक है, तो प्लीज़ ये वीडियो एंड तक देखिएगा। आपको मैं ये चेकलिस्ट समझाने वाला हूँ, ठीक है, कि आपका NEET 2023 या 2024 दोनों का चेकलिस्ट क्या होगा। ठीक है, एंड ये अभी से आप मेंटेन करना शुरू करो, कैसे मेंटेन करना है एंड किन किन बातों का ध्यान रखना है मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ, राइट। तो पहली बात तो ये समझ लेते हैं यार कि आपका जो है ओवरऑल चेकलिस्ट क्या होगा। चेकलिस्ट इन द सेंस पूरे प्रिपरेशन का, अगर आप बर्ड आई व्यू पे देखो तो ओवरऑल आपका चेकलिस्ट ये रहेगा कि आपको चेकलिस्ट इन द सेंस इधर कि आपको अपना 100% टाइम डिवोट करना है NEET 2023 के लिए। ठीक, वेकअप एवरी मॉर्निंग, एक शीट ऑफ पेपर पे आप ये तीनों चीजें जो आपको सामने दिख रही है ना, 100% टाइम डिवोट करना है, 15,000 क्वेश्चन आपको मिनिमम प्रैक्टिस करना है, और अगर जरूरत पड़ती है कभी भी आपको कॉन्सेप्ट नहीं समझ में आ रहा है, आप टीचर्स हायर करोगे। अगर आपकी खुद से पढ़ाई नहीं हो रही है and you need some mentor to guide and supervise you, या फिर आपको कोई मेंटोर की जरूरत है सो दैट, uh, यू नो आप पर्सनलाइज्ड कस्टमाइज स्ट्रैटेजी कैसे पेपर अटेम्प्ट करना है, आपके प्रिपरेशन लेवल के हिसाब से आपको स्ट्रैटेजी मिले, उसके लिए आप किसी मेंटोर को हायर करोगे। ठीक है, तो ये चीज़ आपको एक, यू नो, ये तीनों चीज़ें आपको पेपर पे लिख के अपने स्टडी टेबल पे लगा देना है। This will you know give you a broad guideline कि कहीं भी अगर आप अटको, टीचर की हेल्प लो। अगर आपसे खुद से पढ़ाई नहीं हो रही है, किसी मेंटोर को हायर कर लिया, राइट, एंड वो इंश्योर कर रहा है कि हाँ एवरी वीक आप पे चेक इन कर रहा है बड़े भाई की तरह कि हाँ भाई पढ़ाई चल रही है कि नहीं चल रही है। आपको मालूम है आपको ओवरऑल 15,000 क्वेश्चन सॉल्व करने हैं और 100% आपको टाइम डिवोट करना है। डेली बेसिस पे आप देखोगे ना तो you commit yourself to the process, and ये तीन चीजें ना इंश्योर करेंगी कि आप सही ट्रैक पे हो। ठीक है, अपार्ट फ्रॉम दिस अगर हम, अ, चैप्टर वाइज लेवल पे आ जाएं तो आपको क्या करना है, फिर से आपको एक शीट ऑफ पेपर लेना है। जब भी आपका कोई मॉक टेस्ट आ रहा है, ठीक है, आपका वीकली, बाई वीकली, मंथली या फिर आपके पार्ट सिलेबस टेस्ट का, आपके पास अगर सिलेबस है अभी, ठीक है, तो आपको ऐसा जो मैंने आपकी स्क्रीन पे डिस्प्ले किया है, ऐसा एक आपको शीट पे ड्रॉ कर लेना है। ठीक है, आपको कैसे करना है, लैंडस्केप मोड में करना है क्योंकि कॉलम ज़्यादा है। यहाँ पे आप चैप्टर का नाम लिख दोगे जो उस पर्टिकुलर टेस्ट में आ रहा है, ठीक, एंड देन फिर आप क्या करोगे, ये कॉलम क्रिएट करोगे, आपका सिलेबस कंप्लीट हुआ कि नहीं, आपने MCQs including previous year question, please remember previous year question आपको करना ही करना है, एमसीक्यूज भी करने हैं, ठीक है। अभी ये स्टार मार्क का क्या मतलब है मैं आपको समझाने वाला हूँ, राइट। रिवीजन आपने किया है कि नहीं उस चैप्टर का, कितने बार किया है, आपको यहाँ पे टैली मार्क डालना है। अगेन that chapter नहीं, फॉर एग्जांपल यहाँ पे चैप्टर कोई एबीसी मैं लिख देता हूँ, तो उसके मैंने दो तीन बार रिवाइज कर लिए, तो तीन टैली मार्क्स मैंने डाल दी, ठीक है। अब आप उसके डाउट सॉल्विंग कर रखे हो कि उसके लिए आप टिक मार दोगे, तो सिलेबस कंप्लीट कर लिया, एक बार रीड कर ली, वेरी गुड। एमसीक्यूज क्या उसके मैंने सॉल्व कर लिए, वेरी गुड। रिविजन कितने बार किया, तीन बार कर लिया। डाउट क्या मैंने क्लियर किया है, कई स्टूडेंट्स ये जो है भूल जाते हैं, ये कॉलम क्रिएट ही नहीं करते कि मैं उन, उन्होंने डाउट सॉल्व किया कि नहीं किया, अपने वीक एरियाज को फिक्स किया कि नहीं किया डाउट सॉल्विंग प्रोसेस के थ्रू। अगर कर लिया है तो बहुत अच्छी बात, ठीक है। फिर उसको रिवाइज किया करो, ठीक है। मैं यहाँ एरो बना देता हूँ। टेस्ट दिया है कि नहीं उस पर्टिकुलर चैप्टर का, तो कई बार क्या स्टूडेंट करते हैं, जो टेस्ट का सिलेबस तो लिख लेंगे बट टेस्ट देंगे नहीं, ठीक, तो वहां पे आपको क्रॉस करना होगा। अगर टेस्ट दिया है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे टिक करना है और उसके साथ इंश्योर करना है कि टेस्ट के साथ आप एनालिसिस भी कर रहे हो। एनालिसिस इज इक्वली इंपॉर्टेंट। अगर एनालाइज नहीं करोगे तो आप वीक एरियाज कभी आइडेंटिफाई नहीं करोगे, तो डाउट सॉल्व करने की आपको नीड ही नहीं समझ में आएगी। फिर जनवरी में आप रोना शुरू करोगे कि यार मेरा तो इतना बैकलॉग बन गया। बच्चे अभी से अगर आप डाउट सॉल्व करते जाते हो तो और आप पीछे फ्लिप करते रह रहे हो, रिविजन का ये ट्रैक लिस्ट आप बना के चल रहे हो, चेकलिस्ट बना के चल रहे हो, आपको मालूम रहेगा कि जनवरी फरवरी में अगर रिवाइज करने की जरूरत है तो किन चैप्टर के रिवीजन की जरूरत है, किन चैप्टर के आपके वीक एरियाज को आपको एड्रेस करना है, ठीक है। फिर एक और चीज जो स्टूडेंट्स भूल जाते हैं अभी पढ़ाई करते वक्त, प्राइमरी सिलेबस कंप्लीट करते वक्त, इसलिए मैंने पिंक से बनाया, अलग से दिखे आपको, आपने उसका शॉर्ट नोट बनाया कि नहीं उस टॉपिक का। यस, आपने सिलेबस कंप्लीट कर लिया, आपने लेक्चर देख लिए किसी भी इंस्टीट्यूट के, देन आपने उसके नोट्स बना लिए, पर क्या आपने अपने वीक एरिया के बेसिस पे, उस मेन सिलेबस के बेसिस पे शॉर्ट नोट अभी से प्रिपेयर कर लिए? At least physics and physical chemistry का फॉर्मूला शीट्स अपने प्रिपेयर कर लो। कैसे करना है वो मैं अभी आपको बता दूंगा इस वीडियो में। मैं आपको ये जो तीन एरियाज है ना, जो तीन ऊपर आप, अ, रेड मार्क्स देख रहे हो, स्टार मार्क्स देख रहे हो, उनके लिए मैं आपको हेल्प प्रोवाइड करने वाला हूँ, ठीक है। चलो मैं बताता हूँ कैसे। तो ये ओवरऑल चेकलिस्ट है जो आपको दिमाग में रखना है हमेशा। पंद्रह हज़ार क्वेश्चन आपको कहाँ से करना है, अगर आप टारगेट बैच के स्टूडेंट हो तो आपको रिकमेंडेड एमसीक्यूज कर लेने। टारगेट बैच में देखो ओवरऑल फोर्टी थाउजेंड प्लस क्वेश्चन है, ठीक है, फोर्टी के प्लस क्वेश्चन। पर मैं ये नहीं कह रहा आप पूरे के पूरे लगाओ, कम से कम रिकमेंडेड एमसीक्यूज आप पूरा लगा लो, ठीक। तो फिजिक्स CHEMISTRY बायोलॉजी के टोटल सभी चैप्टर मिला करके आपके fifteen thousand plus to sixteen thousand question है, मिनिमम इतना आपको लगा लेना है। एंड ये अगर आप ब्रेक डाउन कर दो इसका तो फिजिक्स CHEMISTRY बायोलॉजी में ये आ जाता है। फिजिक्स एंड CHEMISTRY में हंड्रेड टू वन फिफ्टी क्वेश्चंस, पर चैप्टर एंड बायोलॉजी में 200 के करीब क्वेश्चन 150 टू 200 क्वेश्चन ठीक है? तो आपके ये 16000 क्वेश्चन अलॉन्ग विद एनालिसिस करना ज़रूरी है। Bare minimum number of question जो आपको करना है, इससे ज़्यादा करोगे तो आपको नुकसान कभी नहीं होगा। टाइम है तो ज़्यादा करो, इसलिए हमने आपको फोर्टी थाउज़ेंड तक का क्वेश्चन का बैंक प्रोवाइड कर रखा है। लिंक मैंने टारगेट बैच का डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, ठीक? अगर आप टारगेट बैच में एनरोल नहीं कर रहे हो तो आप अपने जो भी रिसोर्स को यूज़ कर रहे हो उससे इंश्योर करो कि आप एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन, जैसे टारगेट बैच में मैंने आपको प्रोवाइड करके रखे, आपको वैसे NCERT based, strictly NCERT based question ही लगाने, अपने आप को डेविएट और डिस्ट्रैक्ट नहीं करना है नॉन एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन, ठीक है? चलो राइट, अब मैं बताता हूं आपको कैसे करना है। फॉर एग्जाम्पल आपका टेस्ट में मैं कैसे आपकी हेल्प करने वाला हूं, ठीक? तो ये अगर आप देखो तो डिटेल्ड स्केड्यूल मैंने टेस्ट सीरीज का प्रोवाइड कर दिया, 100 क्वेश्चन 200 क्वेश्चन टेस्ट का। अगला टेस्ट आपका ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर को है, ये आपका सिलेबस है। तो आपको क्या करना है, आप देख सकते हो यहाँ पे सिलेबस, मैं जूम इन कर देता हूँ। तो इस सिलेबस के लिए आपको ऐसी शीट प्रिपेयर करनी है, ऐसी चेकलिस्ट आपको बना लेनी है, ठीक है? प्रिपेयर करना शुरू कर दो। चलो अब कहोगे भैया आपने तो बहुत लेट से बताया इसके बारे में। पहली बात, ये स्केड्यूल ऑलरेडी मेरे Telegram channel AIIMSONIANARS पे अपलोडेड है, आप ध्यान नहीं दे रहे होगे पर ये ऑलरेडी अपलोडेड है। आप टेस्ट समय पे नहीं दे रहे हो इसलिए आपके ध्यान में नहीं है ये चीज़, कोई बात नहीं। ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर के टेस्ट के लिए आप इल प्रिपेयर्ड हो, कोई बात नहीं। आप सिक्स नवंबर के टेस्ट के लिए तो आपके पास सफिशिएंट टाइम है, तो इन चैप्टर्स के लिए फिजिक्स CHEMISTRY बायोलॉजी के चैप्टर के लिए आप ऐसा बना लो चेकलिस्ट, ठीक है? सिलेबस कंप्लीट करो, रिवीजन करो, उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाओ, तुम टेस्ट दोगे भी सेकंड नवंबर को, जब सिक्स नवंबर को सॉरी, जब मैं पेपर ही अपलोड करूंगा फ्री ऑफ कॉस्ट अपने Telegram चैनल पे, तो Telegram चैनल आप ज्वाइन कर लो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया। और फिर इन चैप्टर्स की तुम अभी से शॉर्ट नोट्स बना के रखोगे, कैसे बनाने मैं वो भी अभी बता देता हूं आपको, ठीक है? तो ये टेस्ट का मैंने स्केड्यूल अपलोड कर दिया। अब देखो यार Telegram चैनल मेरा क्या है, AIIMSONIANARS, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया। तो मैंने तो आपको कहा, ठीक है, शॉर्ट नोट का मैं अभी बता रहा हूँ कैसे मैं आपको शॉर्ट नोट में भी हेल्प करने वाला हूँ। तो टेस्ट एंड एनालिसिस में मैंने बता दिया कैसे हेल्प करने वाला हूँ, मैं आपको रेगुलरली टेस्ट प्रोवाइड कर रहा हूँ। एमसीक्यू और पीवाईक्यू में मैं कैसे हेल्प करने वाला हूँ बताता हूँ, शॉर्ट नोट के लिए भी आपको बता देता हूँ। तो एमसीक्यू पीवाईक्यू मैंने आपके लिए ऑलरेडी अपलोड कर दिया, आप देख सकते हो मेरे Telegram channel AIIMSONIANARS है। पिछले पांचों टेस्ट मैंने अपलोड कर रखे हैं, टेस्ट वन टू थ्री फोर, ये टेस्ट नंबर नाइन्थ अक्टूबर का टेस्ट है, टेस्ट नंबर नाइन गलती से वो मिसप्रिंट हो गया, ठीक है। नाइन्थ अक्टूबर का टेस्ट आप देख सकते हो, Telegram चैनल ज्वाइन कर लो, ऑलमोस्ट इतने ढेर सारे स्टूडेंट कनेक्टेड है। There is a reason why two lakh eleven thousand student मेरे से अभी तक टोटल कनेक्ट हुए हैं, ठीक है। तो प्लीज जाओ ये क्वेश्चन सॉल्व करो, ठीक। और मैंने ऑलरेडी एमसीक्यूज आपको प्रोवाइड कर दिए हैं, यूनिट वाइज क्लास इलेवंथ के बायोलॉजी के प्रोवाइड कर दिए, इलेवेंथ के फिजिक्स CHEMISTRY के भी मैं प्रोवाइड करूंगा आपको, बायोलॉजी के भी फिजिक्स CHEMISTRY सॉरी ट्वेल्थ के भी फिजिक्स CHEMISTRY बायोलॉजी के क्वेश्चन प्रोवाइड करने वाले। ये पीडीएफ आपका सॉल्व करने, तो एमसीक्यू वाली प्रॉब्लम सॉल्व हो गई आपकी। अपार्ट फ्रॉम that अब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के लिए आप बोलोगे भैया आपने तो लिखा एमसीक्यू के साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करना, कहां से करें? ये भी गूगल ड्राइव लिंक मैंने रिसेंटली री अपलोड कर दिया अपने Telegram चैनल पे ही, जाओ इस गूगल ड्राइव फोल्डर से आप सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन 1998 से 2021 तक जितने भी स्ट्रिक्टली एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है आपको मिल जाएंगे अलॉन्ग विद द सोल्यूशन। कैसे सोल्यूशन एक्सेस करना वो भी मैंने मैसेज में टाइप कर दिया Telegram चैनल पे, ठीक है, समझ में आ गया, ये भी आपको मिल गया, राइट। अब शॉर्ट नोट की बात करते हैं, तो शॉर्ट नोट के लिए मैंने क्या कर रखा है आपको ये प्रोवाइड कर दिया। तो लवन्या हमारी वन ऑफ द स्टूडेंट थी टारगेट बैच की, जिसके 690 मार्क्स आ रहे हैं आउट ऑफ 720। उसने बताया कि कैसे कुछ चैप्टर्स के उसने शॉर्ट नोट बनाए थे। आप इसको रेफरेंस की तरह यूज कर सकते हो अपने शॉर्ट नोट बनाने के लिए। आपको समझ में आएगा शॉर्ट नोट का मतलब क्या होता है, भैया क्या कह रहे हैं शॉर्ट नोट का मतलब, आपने क्यों अलग से कॉलम बना दिया, ठीक है। अभी से बनाना शुरू कर दो। और माइंड मैप भी मैंने डाल दिया ताकि आप शॉर्ट नोट्स जो है फिजिक्स CHEMISTRY के क्या होते हैं, वो फॉर्मूला शीट्स होते हैं आपके, ये MINDMAPS आपको डाउनलोड करना है, आपको सिंगल साइड प्रिंट लगाना है। फॉर एग्जांपल माइंड मैप आपने यहाँ पे प्रिंट ले लिया, कुछ लिखा हुआ है यहाँ पे, ये माइंड मैप है। माइंड मैप कैसे दिखते हैं मैं आपको बता देता हूँ, ऐसे दिखेंगे सिस्टम ऑफ पार्टिकल जैसे। इसका माइंड मैप ऐसे कितना प्यारा है, पिक्टोरियल है, ग्राफिक्स भी है और इसमें आपके टेक्स्ट भी है, इससे आपको ईजिली याद रहेगा सारे, अ, MINDMAPS, ठीक है। ग्रेविटेशन का जैसे हो गया, ठीक है। तो इसको एक जगह प्रिंट लिया और दूसरे साइड खाली है, यहाँ पे आप सारे फॉर्मुलेज लिख लोगे, जो भी एक्स्ट्रा फॉर्मुलेज आपके कॉपी में है, आपके मॉड्यूल में है, एक जगह लिख लो। जो भी आपको टेस्ट में नए फॉर्मुले देखने को मिल रहे हैं, सो फॉर एग्जाम्पल आपका 100 क्वेश्चन का टेस्ट होगा, ठीक है। तो मूविंग चार्जेस मैग्नेटिज्म का भी माइंड मैप है, टोटल ढेर सारे माइंड मैप आपने देखा भी, ठीक है। PHYSICS एंड फिजिकल CHEMISTRY के अपलोड कर दिए। ऑब्वियसली जाओ इन MINDMAPS को डाउनलोड करो और अभी से शॉर्ट नोट प्रिपेयर करना शुरू कर दो ना, क्योंकि यही आपका रिवीजन का मसाला है जो आप रिवाइज करोगे जनवरी ऑनवर्ड्स, जब स्ट्रेस बढ़ेगा। अभी आपके पास बहुत टाइम है, ट्रस्ट मी, ठीक है। लोग 200 से 600 तक का मार्क्स कवर कर लेते हैं अच्छे से पढ़ाई करके, 15-16 घंटे पढ़ाई करके, पर हाँ पढ़ना पड़ता है। और वो बंदे अभी से शॉर्ट नोट मटेरियल भी प्रिपेयर करते हैं, क्योंकि अभी वो जानते हैं अभी तुम, तुम्हारे पास टाइम है, अभी तुम पूरा पढ़ लोगे कवर टू कवर, एंड में टाइम नहीं रहेगा, ठीक है। तो शॉर्ट नोट अभी से कम से कम PHYSICS और फिजिकल CHEMISTRY के करके चलो, और कुछ ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। माइंड मैप तो मैंने आपको टेम्पलेट दे ही दिया, आधे से ज्यादा फॉर्मूला वहां कवर्ड है। जो आपको लगता है कि कुछ कमी रह गई उसमें, आप भर दो अपने से, कुछ टाइम नहीं लगेगा। और साथ ही साथ सिलेबस के साथ साथ ही शॉर्ट नोट प्रिपेयर करो। इसलिए मैंने आपको बोला कि भाई जो भी टेस्ट अपीयर कर रहे हो उसका जो सिलेबस है उसका चैप्टर यहाँ लिखो और ये टिक मारते जाओ कि क्या क्या तुमने कर लिया। रिविजन 3 बार किया है तो उसका टैली मार्क कर दो, शॉर्ट नोट प्रिपेयर कर लिया तो टिक कर दो। समझ में आ गया? So all the best guys, keep hustling. कोई और वीडियो आपको चाहिए आप मेरे को बता दीजिएगा। जिनको टारगेट बैच में एनरोल करना है मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आपको रिकमेंडेड एमसीक्यूज मिनिमम लगा देना। प्लीज याद रखिए 100% टाइम आपको डिवोट करना है नीट की प्रिपरेशन में, तभी आप अपने टाइम वेस्ट को कट डाउन करोगे। ऑल द बेस्ट यार, ठीक है।